Good morning students online class में क्लास टू आप लोगों का स्वागत है। मैं आप, आज आप लोगों का तीसरा चैप्टर शुरू कर रही हूँ, लोमड़ी और अंगूर the fox and the grapes. किसी जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। किसी जंगल में एक लोमड़ी रहती थी, वह बहुत चालाक थी। वैसे भी लोमड़ी चालाक ही होती है। एक दिन उसे बड़े ज़ोर की प्यास लगी। वह पानी की तलाश में देर तक इधर उधर घूमती फिरी, लेकिन उसे कहीं पानी न मिला। लेकिन वह बहुत इधर उधर घूमी, लेकिन उसको कहीं पानी नहीं मिला। सख्त गर्मी पड़ रही थी और धूप भी तेज थी। बहुत गर्मी पड़ रही थी और धूप बहुत तेज थी। इसकी प्यास और भी बढ़ गई। चलते चलते उसे एक जगह अंगूर की बेल दिखाई दी। चलते चलते उसे एक जगह अंगूर की बेल दिखाई दी। बेल पर अंगूर के गुच्छे लटक रहे थे। उन्हें देखकर लोमड़ी ने मुँह में, उन्हें देखकर लोमड़ी के मुँह में पानी आ गया। वह सोचने लगी कि किसी तरह ये अंगूर खाने को मिल जाए तो म, तो मेरे प्यास बुझ जाए। वह अंगूर के गुच्छों की तरफ़ उछली और उन्हें तोड़ने की कोशिश करने लगी। वह उन गुच्छों की तरफ़ ऐसे उछली और अंगूर को तोड़ने की कोशिश करने लगी। सारी कोशिशों के बावजूद भी अंगूर का कोई गुच्छा उसके हाथ न आया। बहुत वो कोशिश की, लेकिन एक भी गुच्छा उसके हाथ नहीं आया। जब वह काफ़ी थक गई तो अपने आप से कहने लगी, ये अंगूर तो बहुत खट्टे हैं। जब वो बहुत थक गई तोड़ते तोड़ते तो वो बोली कि अब ये अंगूर बहुत खट्टे हैं। अच्छा है कि मैं उन्हें न खाऊं। इतना कहकर वह वहाँ से चली गई। इस तरह वह, इस तरह उस लोमड़ी ने अपने अपने दिल को तसल्ली दी। जब वह अंगूर उसको न मिला तो वो अपने दिल को तसल्ली दी कि वो अंगूर बहुत खट्टे हैं। तो बच्चों, आप लोग इसको रीड करिए। मैं अगले वीडियो में आप लोगों की वर्ड मीनिंग्स करवाऊँगी। Thank you.